प्रिय मित्रों, बॉडी की सतह से संबंधित कुछ चर्चा यहाँ पे करते हैं। बॉडी को देखिए दो प्रकार के प्लेन में हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। सब सबसे पहला है वो है Coronal Section या प्लेन। ये शरीर को आगे और पीछे दो भागों में डिवाइड करता है, यानी कि एक आगे का भाग अग्रभाग और एक पश्च भाग, तो इसको Coronal Section कहते हैं बेसिकली। इसी प्रकार से शरीर को दाएं और बाएं भाग में विभाजित करने वाला जो प्लेन होता है या सेक्शन होता है उसको saggital section कहा जाता है। ये दाएं और बाएं भाग में बॉडी को बेसिकली डिवाइड करता है। तो दोनों में यहाँ पे कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। कोरोनल आगे और पीछे, सैजाइटल राइट और लेफ्ट। और इसी प्रकार से ट्रांसवर्स जो है, जो transverse plane है वो बॉडी को ऊपर के भाग में सुपीरियर और इंफीरियर, यानी कि बॉडी के बीच से ये प्लेन निकलता है। अब दोस्तों आइए और आगे चर्चा करते हैं। शरीर की जो नॉर्मल पोजीशन होती है उसमें अपराइट पोजीशन और हथेली आगे की ओर। जो ऊपर का हिस्सा होता है यानी कि शरीर के ऊपर का हिस्सा, उसको हम बोलेंगे सुपीरियर। उसको क्या बोलेंगे दोस्तों? उसको सुपीरियर बोलेंगे। और जो नीचे का हिस्सा होगा उसको इंफीरियर बोलेंगे। शरीर में सब नामकरण इसी आधार पर चलेंगे। आगे का जो हिस्सा होगा उसको एंटीरियर और पेट और नेक में इसको वेंट्रल भी कहा जाता है। तो एंटीरियर और वेंट्रल दोनों एक दूसरे के पर्याय होते हैं नेक और एब्डोमेन में। और ये पीछे का जो हिस्सा होता है पोस्टीरियर, उसको Dorsal कहा जाता है, बेसिकली उदर और ग्रीवा में या नेक में और एब्डोमेन में। हथेली आगे की ओर होती है, जैसा मैंने बताया, ये इसकी पामर सरफेस होती है। और जो इसकी ऊपर की सरफेस होती है यानी कि हथेली आगे की ओर है, तो जो ऊपर की सरफेस होती है, हथेली की ऊपर की जो सरफेस होती है उसको Dorsal कहा जाता है। और सेम वही Dorsal surface पैर के ऊपर वाली सरफेस को कहा जाता है। Dorsal ये दोनों सेम होती हैं, लेकिन पैर में जो ऊपर पामर सरफेस थी, पैर में इसको हम plantar surface कहते हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, वहां पे पामर थी, यहाँ पे प्लेंटार। जॉइंट से लगता हुआ जो हाथ और पैर का हिस्सा है जो जॉइंट के साथ होगा, जैसे ऊपर शोल्डर जॉइंट, नीचे हिप जॉइंट, वो प्रॉक्सिमल एंड होगा। और जो दूर की ओर मूव करने वाला भाग होगा उसको हम डिस्टल एंड कहते हैं। तो प्रॉक्सिमल जॉइंट के साथ लगता हुआ, डिस्टल जॉइंट से दूर। इसी प्रकार से दो टर्म बहुत ज़्यादा यूज होती हैं, एक lateral और एक मीडियल। Lateral जो है वो जो भी बाहर की ओर, बॉडी से दूर बाहर की ओर जो भी स्ट्रक्चर होंगी वो lateral होंगी, उसमें कहीं कोई संदेह नहीं है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि हाथ का जो बाहर का हिस्सा है वो lateral है, और जो शरीर के मध्य भाग की तरफ होगा शरीर की ओर या मध्य रेखा की ओर, उसको हम मीडियल कहते हैं, तो वो मीडियल कहे जाएंगे। तो इस प्रकार से ये चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए, इसमें कोई किसी प्रकार का संदेह नहीं होना चाहिए। तो आशा है कि शरीर के सतह से संबंधित यह बात आसानी से आपकी समझ में आ गई होगी। और वैसे तो ये बहुत सामान्य सी चीज़ होती है, लेकिन इसको प्रॉपरली समझना चाहिए। Thank you very much.